जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे साथियों, आ चुके हैं एक और ज़बरदस्त नई वीडियो के साथ। कौन सी वीडियो है दोस्तों आपके लिए? यह है साथियों Rajasthan Pashu Parichar Bharti 2024। इसको लेकर के नया नोटिस जारी हो चुका है। admit card कब तक आ, जा, आ जाएगा, एग्जाम का भी शेड्यूल जारी कर दिया गया है, कुछ नए नियमों कुछ नियमों में बदलाव, ये सारी जानकारी को हम समझेंगे नोटिस के माध्यम से। तो आइए फटाफट से इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। तो अभी तक आप नहीं जुड़े हैं चैनल से तो फटाफट से Omveer Rojgar के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी भर्तियों की जानकारी दी जाती है। चलो शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं राजेश गुर्जर स्वागत करता हूँ आप सभी प्यारे साथियों का Omveer Rojgar के यूट्यूब चैनल में। आओ जी फटाफट से जो नोटिस आया है राजस्थान पशु परिचर भर्ती को लेकर के, उसकी चर्चा एक बार अच्छी प्रकार से कर लेते हैं। और जो भी भाई बहन पशु परिचर की भर्ती में फॉर्म भरे हैं वो भाई तैयार हो जाइए, आपका एग्जाम होने वाला है, बहुत कम समय बचा है आपके पास में। ठीक है साहब, Rajasthan Pashu Parichar Bharti 2024 भर्ती में बदले नियम, admit card कब तक आ जाएगा, एग्जाम का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है, अब हो जाइए तैयार, नोटिस जारी। आ जाओ साहब, एक बार इसके नोटिस की तरफ देख लेते हैं। नोटिस जो आया है वो नोटिस भी हम आपको अच्छी तरह से दिखा देते हैं। ये रहा साहब आपका नोटिस जो आप देख सकते हैं। ठीक है जी, इस नोटिस में जो भी बातें हुई है वो हम कर लेते हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर, ठीक है जी, ये 30 अक्टूबर 2024 को आज ही जारी हुआ है। ठीक है जी, आज ही जारी हुआ है, छोटी दीपावली वाले दिन ही जारी हुआ है। इसकी देखो विज्ञप्ति में क्या क्या चीजें लिखी हुई है। ये पशु परिचर भर्ती 2023, 1 दिसंबर, 2 दिसंबर, 3 दिसंबर, 3 दिन तक तुम्हारा पेपर रहेगा। पहली पारी रहेगी सुबह 9 बजे से 12 बजे तक और दूसरी पारी रहेगी दोपहर के 2:30 बजे से 5:30 बजे तक। ठीक है साहब, इस प्रकार से ये 2, 4, 6 शिफ्टों में आपका एग्जाम पूरा होगा। ठीक है, अब कोई को 1 दिसंबर ने भी आओगे, कोई को 2 दिसंबर ने, कोई को 3 दिसंबर ने, तो भाई अपने टाइम से पूछ जाओ और आराम से परीक्षा दो। ठीक है जी, अब देख लो थे एक महीना बाकी है तुम्हारे पास, ये मान के चलो अब तुम। ठीक है, 1 नवंबर से एक महीना ही बाकी है, सीधा का सीधा बस एग्जाम की तैयारी जो भी होनी है और जो करनी है कर लो भाई, दबा के कर लो। ठीक है साहब, अब देखो इसमें हम देख लेते हैं एक बार। आवेदक यह सुनिश्चित कर लें कि वे बोर्ड कार्यालय की व्यक्तियों के अनुसार पात्रता योग्यता रखते हैं। हाँ, योग्यता तो सब रखते हैं, 10वीं पास सब हैं। अभ्यर्थी अपने पहचान पत्र में फोटो यदि 3 वर्ष या उससे अधिक पुरानी है तो उसे अपडेट करा लिया जाना सुनिश्चित करें। यानी कि भाई आपके जो भी पहचान पत्र है, जैसे मान लो आप आधार कार्ड लेके जा रहे हो, admit card के साथ में आधार कार्ड लेके जा रहे हो, तो आपके उस आधार कार्ड में 3 साल से पुरानी फोटो नहीं होनी चाहिए। आपका जो चेहरा है वो मैच होना चाहिए। आपका जो admit card है उस admit card में जो फोटो लगी हुई है उस फोटो में जैसे आप दिखते हो ना वैसे ही आपके आधार कार्ड में दिखने चाहिए। आया कौन चल कि सब आधार कार्ड में तो छोटा सा की फोटो ताबीज गला में है और admit card में डाडी आ रही, तो फिर वो मिलान नहीं होगा, आपको एग्जाम सेंटर से बाहर कर दिया जाएगा। इस बात का विशेष ध्यान रखें। ठीक है जी, बिल्कुल साहब। एक चीज तो ये, अच्छा दूसरी चीज, ये सारी चीजें इसमें लिखी हुई हैं। दूसरी चीज ये है कि आपको 5 विकल्प दिए जाएंगे साथियों।
ए बी सी डी और ई, ठीक है जी, ये पांच विकल्प दिए जाएंगे। अगर तुमको प्रश्न का जवाब आता है ए बी सी डी तो इनमें से दे दो आप, हैं, चाहे आपको ऐसे लगता है कि भाई ए उत्तर है, बी है, सी है, डी है, तो दे दो, कोई बात नहीं है। और अगर आपको तुक्का लगाना है तो भी इनमें से ही लगा दो, ए बी सी डी में तुक्का मार दो कि भाई ये नहीं है, बी बी का तुक्का लगा देते हैं अपने, तो बी का तुक्का लगा दो। अगर तुम ये सोचो कि साहब मैं तो बिल्कुल भी ना तो मेरे को तुक्का लगाना आ रहा है ना मेरे को जवाब आ रहा है, मैं तो इस प्रश्न को खाली छोड़ूंगा, तो खाली छोड़ने के बजाय क्या करो, ई को गहरा कर दो भाई। क्या कर दो, ई को गहरा करना होगा। अगर आप ई को गहरा नहीं करोगे तो एक बटा तीन नेगेटिव मार्किंग काट दिया जाएगा नंबर आपका। इस बात का ध्यान रख लेना। या तो ए बी सी डी में ही करो, ठीक है, उत्तर आ रहा है तो ठीक है, नहीं तुक्को मारो तो तुक्को मारो डी तक ही। लेकिन अगर तुक्को भी कौन मारो, उत्तर भी कौन पतो, तो सब खाली छोड़ांगा मैं तो खाली मन छोड़ो, फिर ई ने गोलो कर दो कालो, ई ने भर दो, नहीं नहीं भरोगा खाली छोड़ दोगा तो एक बटा तीन नंबर कट जाएंगे। और 10 परसेंट से ज़्यादा प्रश्नों को खाली नहीं छोड़ना है, ये बात भी ध्यान रख लेना। जैसे मान लो डेढ़ सौ प्रश्न है तो डेढ़ सौ में से डेढ़ सौ ही आपको करने पड़ेंगे। अगर आप 10 से 15 प्रश्न खाली छोड़ देते हो गोले तो आपको अपात्र घोषित कर दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रख लेना। कोई मतलब नहीं है फिर परीक्षा देने से, तो इस बात का ध्यान रखना, खाली तो छोड़ना ही को ना, यह बात ध्यान रख जो बस थे, ठीक है जी। तो यही चीजें हैं। अब बात करें साहब एडमिट कार्ड कब तक आ जाएगा, तो एडमिट कार्ड की बात यह है साथियों, एडमिट कार्ड जब तुम्हारी परीक्षा एक नवंबर से शुरू हो रही है तो आपके एडमिट कार्ड बीस नवंबर बीस नवंबर 2024 के आसपास देखने को मिल जाएगा। इस बात का विशेष ध्यान रख लेना साहब, क्योंकि एक तारीख से तो परीक्षा ही है भाई, और आपका 20 नवंबर के बाद में कभी भी एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। अपनी तैयारी को अच्छी प्रकार से चालू रखिएगा। रिवीजन करना है तो रिवीजन कर लीजिएगा, ऐप लिया है तो ऐप को निकाल लीजिएगा, नोट्स पढ़ने नोट्स को पढ़ लीजिएगा, पूरी तैयारी आपको करनी है जो कर लीजिएगा भाई। एक नवंबर से आपकी परीक्षाएं शुरू हो रही हैं। यही थी ताज़ा खबरें। I hope आप अच्छी प्रकार से समझ गए होंगे। बार बार ये नोटिस भी आ रहे थे कि भाई फोटो पुरानी नहीं चलेगी, सही नई फोटो अपडेट करवा लें, जो भी कार्ड लेके जाएं, चाहे तुम्हारा लाइसेंस लेके जाओ, चाहे तुम पैन कार्ड लेके जाओ, चाहे आधार कार्ड लेके जाओ, फोटो आपकी मैच होनी चाहिए। ठीक है साहब, I hope आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ गया होगा, सारी चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। यही थी न्यू अपडेट पशु परिचर भर्ती को लेकर के जो मैंने आपको क्लियर कर दिया है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कर देना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो विश्वास के साथ आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि देश में जितनी भी भर्तियां निकलती हैं तमाम भर्तियों की जानकारी हम आपको देते रहते हैं और एकदम आसान और सरल भाषा में संपूर्ण जानकारी के साथ आपको समझाते रहते हैं। और ये जो नोटिफिकेशन है ये साथियों आपको टेलीग्राम के ऊपर उपलब्ध करवा दिया गया है। Omveer Rojgar के टेलीग्राम को सभी साथी ज्वाइन करें, वहीं पर आपको सारी अपडेट मिल जाती हैं। ठीक है जी, तो फिर मिलूंगा एक और जबरदस्त ऐसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए सभी प्यारे साथियों को जय हिंद, जय भारत।